वेल्कम बैक, मैंसर फिर्टियाज अमद आज हम लोग क्लास एट्थ सब्जेक्ट मैथेमेटिक्स चेप्टर फॉर्टिन फैक्टराइशन पढ़ेंगे इचली वीडियो में मैंने फैक्टर्स के बारे में बताया algebraic expression, three grouping terms by using identity ये सारे point के हम लोग discuss कर चुके है अब इसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे factorization of quadratic polynomial factorization of quadratic इसमें पढ़ना क्या है मुझे splitting, middle term splitting कैसे करते है middle term splitting अब देखे प्यारे किस तरह से middle term splitting करेंगे जैसे question है x square minus 4x x square minus 4x minus 12 इसे factorize करना है तो हम देखते हैं कि क्या ये identity पे है हम पहले observe करेंगे question देखेंगे क्या ये identity पे है कोई identity पे जो मैंने पिछली वीडियो में identity बताया था अपनों को कि a plus b का whole square तो a square plus 2ab plus b square a square minus b square a square minus 2ab plus b square a square minus b square is equal to a plus b into a minus b अब पो ये देखना कि इस identity पे है क्या तो देखते हैं आप यहां देखें मैंटा कि यहां x square और यहां पर क्या है 12 है square root of 12 होता है नहीं sir नहीं होता है तो जैसे आप यहां पर देखेंगे कोई square root किसी कर नहीं है तो क्या करना है कि यहां पर x square यहां पर क्या multiple है sir one का multiple है इस 1 को 12 से multiply कर लेंगे, इस 12 को 1 से multiply कर लेंगे, तो 12 बन जा क्या हो गया, सर 12 हो गया, आप देखेंगे के 12 के factors कौन कौन है, 3, 4 जा 12 और 4, 3 जा भी 12, 3, 4 जा 12, 4, 3 जा 12 एक ही बात है, 6, 2 जा, 2, 6 जा 12, 6, 2 जा 12, चल अच्छी बात है, और 12, 1 जा 12, इसके बाद, सर अब तो होगा, आप कोई देख लें, कोई factors नहीं, इसके लगा कोई होगा, तो आप करना क्या है, कि minus 4 लाना आपको, middle time splitting का मतलब है कि क्या लाना आपको, minus 4 लाना, तो इसी इसी तीनों से क्या करना है आपको, यह तो 12 बन जा 12 होगा, तो 6 plus 2 एड करें, या subtract करें, लाना कितना आप को या, जैसे भी लाना, बट, minus 4 आना चाहिए, चाहिए, प्लस करें, या minus करें, तो 6 plus 2 अगर add करते हैं, 6 plus 2 तो 8 हो जाता है, और 6 में से 2 minus करते हैं, तो 4, oh, yes, चलो भई, और देख लेते हैं, 4 plus 3, 7, minus करते हैं, 4 minus 3, 1, यह तो नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा, चले, 12 plus 1, 13, 12 minus 1 करते हैं, 11, तो कोई नहीं होगा, बट, इसमें क्या करते हैं, 6 में से 2 minus करेंगे, तो 4 आएगा, तो minus 4 x लाना है, तो किस तरह से लिखेंगे, तो हम इसे लिखेंगे, x square minus 6 x plus 4, plus 2 x, minus 12, तब तो minus 6 x में से plus 2 minus करेंगे, तो minus 4 आए, तो आप इन दोनों में pair लगा आप, इन दोनों में क्या common लेंगे, sir, x common लेंगे, बिल्कुल सही बात है, x minus, ये x cancel, 6 बजा, और इन दोनों में common क्या लेंगे, 2 common लेंगे, 2 cancel हो गया, x plus minus minus, 26, आपको क्या देखना है, कि अगर bracket के अंदर मेरा सही है, इन दोनों में से कुई लिख लेना आपको, x minus 6, इसक इसको हम क्या करते है, middle term splitting, और भी देखते हैं हम लोग, और भी question है, middle term splitting के, जैसे, हम question लें, x square minus 5x minus 24, तो क्या करना आपको, यहाँ पे कुछ नहीं, तो 1 है, 1 चुपा हुआ, इस 1 को 24 से multiply करेंगे, तो 24, 24 multiplied by 1 equals to 24, yes, 24 के factors कौन को नहीं, sir, हाँ, पता है, 4, 6, 24, yes, सही बात है, 4, 6, 24, यह 6, 4, 24, और बता है, 8, 3, 24, 3 into 8 equals to 24, और बता है, 8, 3, 24, sir, 12, 2, 24, बिल्कुल सही बात है, 12, 2, 2, जै कितना हुआ, 24, और 24 बन जा 24, इसके एलाब और कहीं है, इसके एलाब है, और भी कोई factors है, sir, नहीं है क्या करना है, मैंनस 5 लाना है, इसी से, चाहे प्लस करके लाएं Peki, मैंनस 5 अना चाहिए, चलो सुनो करते हैं, बढ़ी 12 प्लस 2 अगर प्लस करते हैं, तो 14 होता है, और सब्ट्रांक करते हैं, तो 10 होता, so, यह नहीं होगा 8 में से 3 मैंनस करते हैं तो 5 होगा अब प्लस करते हैं 11 होगा हाँ ये हो सकता 8 मैंनस 3 6 4 10 6 और प्लस 4 करेंगे तो 10 आगा मैंनस करेंगे तो 2 आगा बाकी कोई नहीं आ रहा थी ये आ रहा है क्या करेंगे 8 में से 3 मैंनस करेंगे लिखना है उसे मुझे ऐसे x square क्योंकि minus 5 लाना है तो minus 8x plus 3x minus 24 अब pair लगा लेंगे यस बिल्कुल सही इन दोनों में क्या common लेंगे x common लेंगे x minus 8 और इन दोनों में क्या common लेंगे x plus 3 common लेंगे तो यह 3 cancel हो गया plus minus minus 3x are 24 अब देखें bracket के अंदर अगर same है तो max मेरा बिल्कुल सही है इन दोनों में से क्या common लेंगे आप कौन बचा x plus 3 से बुट कर देंगे बिल्कुल सही बात